Good morning dear students. Students, today we will start our next chapter moving charges and magnetism. This is the chapter number 4 in your NCERT physics book. Okay? तो स्टूडेंट्स आज हम नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है Moving charges and magnetism. ठीक है, तो प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा कि इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, रेजिस्टेंसेस के बारे में पढ़ा, electromotive force, Kirchhoff's law, potentiometer, meter bridge etcetera, इन चीज़ों के बारे में हमने वहाँ पर स्टडी किया। ठीक है, अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि इलेक्ट्रिक करंट जो होता है वो आगे क्या प्रोड्यूस करता है। ठीक है, उसके कारण क्या-क्या बनता है। ठीक है, यानी कि that means कि इलेक्ट्रिक करंट अपने चारों तरफ क्या प्रोड्यूस करता है। ठीक है, तो हमारा चैप्टर नेम है Moving charges and magnetism. ठीक है, चैप्टर के स्टार्टिंग में हमें यहाँ पर स्टडी करना होगा कि इलेक्ट्रिक करंट अपने चारों तरफ एक फील्ड क्रिएट करता है। जैसे हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा कि कोई जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है वो अपने चारों तरफ एक फील्ड जनरेट करता है, उसको हमने नाम दिया इलेक्ट्रिक फील्ड। ऐसी जो करंट होती है, करंट का मतलब सीधे-सीधे हुआ कि चार्ज जो है वो मूव करेगा, तो यानी कि जो मूविंग चार्जेस होता है वो अपने चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, तो हम इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं magnetism. ठीक है, तो इसीलिए इस चैप्टर का नाम है Moving charges and magnetism. यानी कि जो जब चार्ज मूव करेगा, यानी कि जब इलेक्ट्रिक करंट बनेगी तो इलेक्ट्रिक करंट अपने चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनाती है। ठीक है, तो इसको सबसे पहले स्टडी किया एक साइंटिस्ट थे Oersted. ठीक है, Oersted ने यह बताया कि जब किसी एक सेटअप लिया उन्होंने, उस सेटअप में उन्होंने एक की को जोड़ा, ठीक है, एक बैटरी लगाई, बैटरी से करंट फ्लो करवाई, ठीक है, और उसके सामने एक कंपास की नीडल को लाया। ठीक है, उन्होंने देखा जब हम किसी बैटरी से करंट को भेजते हैं, यानी कि की को क्लोज करते हैं, तो क्या होता है, उसमें करंट फ्लो होने के कारण उसके चारों तरफ एक फील्ड क्रिएट हो जाता है, जिसको हम नाम देते हैं मैग्नेटिक फील्ड। इस मैग्नेटिक फील्ड के कारण इस निडल में फोर्स लगता है और निडल में फोर्स लगने के कारण ये निडल डिफ्लेक्ट हो जाती है। ठीक है, तो ये सबसे पहला ऑब्जर्वेशन उन्होंने देखा। ठीक है, उसके बाद उन्होंने रिवर्स कर दिया, फिर जो बैटरी के जो डायरेक्शन, जो टर्मिनल थे उसको रिवर्स कर दिया। ठीक है, रिवर्स करेंगे तो सीधी सी बात है कि करंट जो होगी सर्किट में वो भी रिवर्स हो जाएगी। ठीक है, और रिवर्स हो जाएगी तो उन्होंने देखा उसके बाद कि जो निडल थी, मैग्नेटिक निडल, वो डिफ्लेक्ट कर गई, बट डिफ्लेक्ट अब की बार अपोजिट डायरेक्शन में उसने डिफ्लेक्शन किया। ठीक है, फिर वहाँ पर भी हम कंक्लूड कर सकते हैं कि क्या हुआ अब की बार जो करंट है उसने क्या किया, अपने चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनाया और इसके कारण जो ये नीडल थी वो डिफ्लेक्ट कर गई। ठीक है, थर्ड पॉइंट पे उन्होंने देखा कि थर्ड जो ऑब्जर्वेशन उन्होंने लिया, अब, अब की बार उन्होंने जो की है उसको ओपन रखा। की ओपन रखने के कारण जो था उसमें क्या हुआ कि सर्किट में कोई करंट फ्लो नहीं हुई। सर्किट में करंट फ्लो नहीं हुई तो निडल में देखा उन्होंने, निडल में कोई डिफ्लेक्शन नहीं आया, यानी कि करंट नहीं बनी तो सीधी सी बात है मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं बनी, मैग्नेटिक फील्ड की नहीं बनी तो फोर्स उसमें नहीं लगा, तो इसके इसीलिए वो निडल जो है वो डिफ्लेक्ट नहीं कर पाई। ठीक है, फोर्थ ऑब्जर्वेशन में उन्होंने निडल को जो आपका सर्किट था उसके ऊपर लाया, तब देखा उन्होंने डिफ्लेक्शन जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में आता है। ठीक है, तो उनका जो कंक्लूजन निकला, सीधे सीधे उन्होंने कंक्लूजन निकाला कि द Moving charges और we can say it electric current produces and, um, produces a magnetic field around it. Due to this the magnetic needle will deflect. ठीक है, इसी के कारण क्या होगी, मैग्नेटिक नीडल जो होगी वो डिफ्लेक्ट कर जाएगी। ठीक है, इतना यहाँ पर Oersted ने, हाँ, यहाँ पर जो magnetism था उन, उसका उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया। ठीक है, अब इसके बाद टू साइंटिस्ट आए, Biot and Savart's. ठीक है, अब Oersted ने तो ये बता दिया कि जो Moving charges होता है वो अपने चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। ठीक है, वो मैग्नेटिक फील्ड कितना बनेगा इसको स्टडी करने के लिए टू साइंटिस्ट आए, Biot and Savart. ठीक है, उन्होंने अपना यहाँ पर लॉ दिया कि उस मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी होगी। ठीक है, तो इसमें हम Biot savart law का स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। इसके बाद तो आ जाएगा Biot savart law.
ठीक है, Biot savart law के अकॉर्डिंग उन्होंने सबसे पहले यहाँ पर एक कंडक्टर लिया, जैसे इस तरह से कोई कंडक्टर है, ठीक है, इसमें करंट फ्लो हो रही है आई, ठीक है। उन्होंने देखा कि इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनती है और चारों तरफ कितनी मैग्नेटिक फील्ड बनेगी उसका उस इन्होंने फॉर्मूला डेराइव किया कि कितना होगा वो। इनके अकॉर्डिंग किसी पॉइंट पी पे जो मैग्नेटिक फील्ड बनती है, ठीक है, किसी करंट एलिमेंट के कारण, करंट एलिमेंट का मतलब ये हुआ कि जैसे ये है यहाँ पर डीएल, इसके कारण छोटा सा एलिमेंट लेंगे हम, तो छोटे से एलिमेंट के कारण यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी बनती है, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट उन्होंने बताया कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी डीबी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी आई के, यानी कि जितनी करंट फ्लो हो रही है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है, इतना आ गया। फर्स्ट पॉइंट इन्होंने ये बताया। दूसरा पॉइंट इन्होंने ये बताया कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड होती है ये करंट एलिमेंट के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, यानी कि डीएल के ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, ठीक है। थर्ड पॉइंट इन्होंने बताया कि ये जो डीबी होती है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, इसके बीच जो लाइन होगी जहाँ पर हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है पी पॉइंट पे, ठीक है, इसके बीच जो ये लाइन है और इसकी डिस्टेंस अगर हम आर ले लें, ठीक है, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है जो डीएल और आर के बीच एंगल बनता है थीटा, इसका साइन थीटा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट आ जाएगा dB directly proportional to sine theta. Third point उन्होंने ये बताया, ठीक है। एक पॉइंट इन्होंने और बताया कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड होगी, ये जो डिस्टेंस होगी इसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। इसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। तो फोर पॉइंट इन्होंने बताया कि सबसे पहले जो होगा डीबी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी आई के, करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। दूसरा जो ये करंट एलिमेंट है डीएल, इसके भी ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। थर्ड पॉइंट उन्होंने बताया कि जो डिस्टेंस आर है और डीएल है करंट एलिमेंट, इसके बीच जो साइन थीटा एंगल बनता है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। और फोर्थ पॉइंट इन्होंने बताया कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, इसके बीच जो डिस्टेंस होगी उसके वन अपॉन आर स्क्वायर के बराबर होती है। वन अपॉन आर स्क्वायर का मतलब ये हुआ कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है आर स्क्वायर के, ठीक है, या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वन अपॉन आर स्क्वायर के, ठीक है। तो ये फोर पॉइंट उन्होंने बताया, ठीक है। अगर हम इक्वेशन वन टू थ्री और फोर को कंबाइन करें तो हमारे पास आएगा combining equation one comma two comma three and four. तो कंबाइन करेंगे हम इसको तो डीबी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा I D L sine theta upon R square के। ठीक है, प्रोपोर्शनल को हम हटाते हैं तो यहाँ पर एक कांस्टेंट इन्वॉल्व होता है, इसको बोला जाता है mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. यहां पर जो म्यू नॉट होता है इसको बोला जाता है परमियाबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस। ठीक है, हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा एप्सिलॉन नॉट के बराबर, तो उसको बोलते हैं हम परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। ठीक है, और यहां पर जो म्यू नॉट होता है इसको म्यू नॉट पढ़ा जाता है। ठीक है, इसको बोलते हैं परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस। तो ये कांस्टेंट यहां पर इन्वॉल्व हो जाता है। ठीक है, अगर हम इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो ये तो इसकी मैथमेटिकल फॉर्म हो गई, dB equal to mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. ठीक है, अगर हम इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो हम इसको वेक्टर फॉर्म में भी लिख सकते हैं, क्योंकि जैसे हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड था, चैप्टर फर्स्ट में हमने इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पढ़ा। इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, सिमिलर मैग्नेटिक फील्ड जो होती है वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। तो हम इसको वेक्टर फॉर्म में भी लिख सकते हैं। कैसे, इसको देखेंगे, डीबी इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास mu naught four pi I D L sine theta. ठीक है, अगर हम यहां पर अगर हम आर का मल्टीप्लाई और आर का डिवाइड करें तो ये हमारे पास हो जाएगा into R upon R cube, इतना ही आ जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद इसको हम लिख सकते हैं mu naught upon four pi I, इसको हम लिख सकते हैं D L into R sine theta upon R cube. ठीक है, इतना हम इसको लिख सकते हैं। इसके बाद ये हो जाएगा D B equal to mu naught upon four pi I D L into R into sine theta. आपने क्लास इलेवेंथ में एक रिलेशन पढ़ा होगा, दो वेक्टर का जब हम क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं, A vector cross B vector, तो ये होता है ए बी साइन थीटा के बराबर। ठीक है, सिमिलर यहां पर है हमारा ए की जगह है हमारे पास डीएल और बी की जगह है आर, तो हम इसको लिख सकते हैं DL vector cross R vector. ठीक है, डिवाइड बाय आर क्यूब।
ठीक है, इतना ही आ जाएगा। ठीक, और यहाँ पर अगर हम इसको वेक्टर फॉर्म में लिख रहे हैं तो इसको जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, तो इसको हम लिख सकते हैं dB vector equal to mu naught four pi upon I dl vector R into R vector upon R cube. तो ये इसकी वेक्टर फॉर्म आ गई। ठीक है, अब वेक्टर फॉर्म आ गई तो इसमें डायरेक्शन भी होनी चाहिए, सिंपल सी बात है। ठीक है, तो डायरेक्शन हम कैसे निकालेंगे? तो डायरेक्शन निकालने के लिए हम, जैसे हमने इलेवेंथ में पढ़ा था कि किसी वेक्टर की डायरेक्शन हम कैसे निकालते हैं, ठीक है, तो हम राइट हैंड कर्ल रूल से इसको निकाल सकते हैं। ठीक है, राइट हैंड कर्ल रूल क्या होता है कि जो डीएल वेक्टर होगा और इंटू आर वेक्टर, इसका जो क्रॉस करके आएगा वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हो जाएगी। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकालना चाहें, ठीक है, तो हमें करना होगा DL vector cross R vector. तो जैसे राइट हैंड है तो इस तरफ होगा आपका डीएल वेक्टर। ठीक है, डीएल वेक्टर की तरफ हम इसको रखेंगे। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड निकालनी हमें इधर की तरफ, तो आर है हमारा इधर, यानी कि हम इसको क्रॉस करेंगे तो डीएल वेक्टर इधर हो गया, क्रॉस आर वेक्टर हो गया, ऐसे हमने कर्ल कर दिया। तो ये जो थंब होगा यही मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दिखाता है, यानी कि ये अंदर की तरफ आ गया तो मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन होगी पी पॉइंट पे वो अंदर की तरफ होगी, ऐसा करके। इसका मतलब हुआ क्रॉस का मतलब inwards, direction of magnetic field is inwards to the plane of paper, इसके अंदर को हो गई प्लेन ऑफ पेपर के। ठीक है, तो इतना आ गया। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन अराइज हो रहा होगा कि अगर हम मैग्नेटिक फील्ड को यहाँ पर निकालना चाहें किसी पॉइंट पे तो क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी। तो इसके लिए वही ये डिस्टेंस हम लेंगे आर, डीएल वेक्टर ही आ गया और आर वेक्टर इधर आ गया, तो वही DL vector cross R vector करेंगे तो डीएल इधर क्रॉस आर वेक्टर। तो जब हम इसको DL vector cross R vector कर रहे हैं तो थंब बाहर को आ रहा है, थंब बाहर को आ रहा है, इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन होगी पी पॉइंट पे वो आउटवर्ड्स होगी। ठीक है, ठीक है, तो पॉइंट अगर इधर आ जाए तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन आउटवर्ड्स, और यहाँ आ जाए तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन इनवर्ड्स। ठीक है, तो ये रहा आपका Biot savart law.